साफियों आप देख रहे हैं यह ब्राकर पूल का नजारा सबसे अलग और यह पूल लगभग हमें जैसा लगता है सतर असी साल पुराना है और इस पूल जरजर हो चुका है चुकि पूल में अब कोई जान नहीं रह गया है इसलिए नया पूल निर्मान हो रहा है आईए ले चलते हैं किस तरह पूल का खुदाई होता है किस तरह पिलर बनता है यह देखना पड़ेगा आपकों और देखने के लिए वीडियो का अंतक बने रहे हैं अभी इंसान कम मसीन ज्यादा काम कर रहा है यह तरह का किरान लगा हुआ है और यह बॉकेट है इस बॉकेट भीडियों यह पिलर कठीक पीचे भी समागया है क्योंकि वहां से मिट्टी को खोदा जा रहा है और मिट्टी खोद करके निकालने से ये पिलर धेरे-धेरे भीतर की और चला जाएगा हमें ऐसा लगता है कि साल दो साल में ये और एक रोद बन कर तयार हो जाएगा है कि फूल यर्जर हो चुका है कि आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल मुबारक व्लॉग अगर आप हमारे चैनल में नए है तो सब्सक्राइब कर जरूर कर लें और किरान फिर अपनी लच की और और ये बॉकेट फिर स्कुवा में समा जाएगा ये ठीक जार्खंड का बॉडर पंगाल और जार्खंड का बॉडर यानि जार्खंड का भाग में ये पीलर पहुंच चुका है और इधर की और जाते हैं तो वेश्ट बेंगॉल जो चिमनी नजर आ रहा है वेश्ट बेंगॉल और ये ब्राकर और उधर अगर दिखलाए जाए तो ये वेश्ट बेंगॉल का रिलवे ओवर ब्रीज और विप्रित की सामें जार्खंड के साथियों ये वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें कॉमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं जै हिन जै भारत बंदे मातरम